हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ गुड़हल की कटिंग लगाने का एक बहुत ही आसान और नया तरीका, जिससे आपकी कटिंग लगेगी भी और लगने के बाद कभी भी ख़राब नहीं होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करके ज़रूर जाएं और मेरे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, इस कटिंग को लगाने के लिए सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी हमें एक कटिंग की, जो कि आप गुड़हल के प्लांट से ले सकते हैं, जो किसी भी वैरायटी का हो। ये जो कटिंग मैं ले रही हूँ ये एक देसी वैरायटी का गुड़हल है। जो कटिंग आप लेंगे वो बहुत ज़्यादा हरी नहीं होनी चाहिए, सेमी हार्ड कटिंग आप लें। एक ऐसी कटिंग हम लेंगे जो कि अभी हल्की हल्की सी भूरी होनी शुरू हुई है। आप देखिए, ये जो कटिंग मैंने ली है और मैंने ये टिप से लिया है, इसमें आपको कटिंग का जो टिप है उसको रिमूव नहीं करना है, इसका जो ऊपर का हिस्सा है इसको आपको नहीं हटाना है। कटिंग ऐसी होनी चाहिए जो बहुत ज़्यादा हार्ड ना हो और बहुत ज़्यादा हरी भी ना हो। कटिंग को लगाने से पहले आप इसकी जो पत्तियां हैं नीचे की वो सारी हटा लीजिए। ये देखिए आप, हमने सारी पत्तियां हटा ली है, लेकिन हमने इसके टिप को नहीं काटा है। नीचे इसकी जो कटिंग है आप इसको 45 के एंगल पर शार्प कर लीजिए कटिंग को लगाने से पहले। अभी ये कटिंग हमारी रेडी है और मैं यहाँ एलोवेरा जेल का इस्तेमाल कर रही हूँ एक हार्मोन के तौर पर, जिससे कि हमारी कटिंग ख़राब भी नहीं होगी और आसानी से लगेगी। फ्रेंड, जो मिट्टी आपको लेनी है वो आप नॉर्मल मिट्टी ले सकते हैं, पर मिट्टी हल्की भुरभुरी होनी चाहिए जिसमें थोड़ी सी रेत की मात्रा हो। अगर आपके पास जो मिट्टी है वो बहुत चिकनी है तो आप इसमें थोड़ी रेत मिला लीजिए या फिर कोकोपीट मिला लीजिए। मैंने जो मिट्टी ली है इसमें मैंने थोड़ा कोकोपीट मिलाया है क्योंकि मेरी मिट्टी जो थी वो बहुत चिकनी है। इसके साथ ही आप एक चीज़ और देख सकते हैं इस वीडियो में, जो मैंने पॉट लिया है वो आठ इंच का पॉट है। कटिंग को लगाने के लिए नॉर्मली लोग छोटी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यहाँ जो मैं पॉट ले रही हूँ वो बड़ा है। और ये पॉट मैंने बड़ा क्यों लिया है मैं एंड में इस वीडियो के आपको बताऊँगी कि मैं ये पॉट बड़ा क्यों ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी कटिंग को हम बिल्कुल सेंटर में अच्छे से धंसा देंगे। कटिंग को बिल्कुल बीच में ही लगाना है आपको, जैसे कि आप कोई नया प्लांट नए पॉट में लगा रहे हैं उसी तरीके से लगाना है आपको। साथ में आसपास की जो मिट्टी है आप इसको अच्छे से हाथ से दबा दीजिए ताकि हमारी कटिंग हिले ना, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आपकी कटिंग नहीं लगती है तो इसका मतलब आपकी कटिंग बार बार हिलती है और बार बार हिलने की वजह से कटिंग प्रॉपर ग्रो नहीं करती है। कभी कभी कटिंग लग भी जाती है लेकिन हिलने की वजह से कटिंग ख़राब हो जाती है। कटिंग को अच्छे से लगाने के बाद अब टाइम है इसमें वाटरिंग करने की। तो फ्रेंड्स, इसमें वाटरिंग करने के बाद आप कटिंग को स्टार्टिंग के तीन चार दिन एक छायादार वाली जगह पे रखेंगे, ऐसी जगह पर जहाँ पर बिल्कुल भी धूप ना आती हो। शुरू के एक दो दिन देखेंगे आप कि इसकी जो पत्तियाँ आपको थोड़ी सी मुरझाई हुई सी दिखेगी, क्योंकि पानी जो है वो ऊपर तक नहीं पहुंच रहा है पत्तियों तक, तो पत्तियां आपको थोड़ी सूखी हुई सी, मुरझाई हुई सी दिखेंगी। लेकिन जैसे ही इसका नीचे का सिस्टम काम करना शुरू करेगा तो पत्तियां आपकी दोबारा से हरी सी दिखाई देनी शुरू हो जाएगी। फ्रेंड्स, दो तीन दिन बाद जो अगला प्रोसेस है वो ये है कि इसकी जगह को हमें बदलना है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है जिसका आप ध्यान रखें और आप ध्यान से इस चीज़ को सुनें। क्योंकि आजकल बारिश है तो इस पॉट को आप एक बड़े पौधे के नीचे रख दीजिए। जैसे कि ये मैंने एक छोटा पॉट एक बड़े पॉट के नीचे रखा है, इससे हमारे प्लांट को छाया मिलती रहेगी। ये देखिए आप, मैंने पहले से ही कुछ कटिंग रखी हुई है। इसी तरीके से तीन चार दिन बाद छायादार वाली जगह से हटाकर उस पॉट को आपको एक बड़े पौधे के नीचे रखना है, जैसे कि ये कटिंग मैंने रखी है। और आपको खुले में रखना है ताकि बारिश का पानी उसकी कटिंग पर पड़ता रहे और बहुत तेज़ धूप भी ना पड़े। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कुछ एक महीने के बाद का ये रिज़ल्ट है। इस बीच इसकी कुछ पत्तियां झड़ गई, लेकिन कुछ पुरानी पत्तियां भी इसके ऊपर बची हुई हैं नीचे की, जो ज़्यादा हरे रंग की आपको दिखाई दे रही हैं। इसकी कुछ पत्तियां झड़ गई, लेकिन नीचे इसकी कुछ नई पत्तियां भी निकल कर आ गई हैं। आप देख सकते हैं इस वीडियो में आपको कुछ छोटी-छोटी नई पत्तियां दिखाई दे रही हैं और जो ऊपर इसका टिप है इस पर भी कुछ नई पत्तियां निकल कर आ गई हैं और साथ में एक कली भी आ गई है इसमें। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये जो कटिंग थी उसने अच्छे से ग्रो कर लिया है। वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको कहा था कि मैं आपको बताऊंगी कि मैंने बड़े पॉट का इस्तेमाल क्यों किया है। फ्रेंड्स, बड़े पॉट का इस्तेमाल मैंने इसलिए किया है क्योंकि इस कटिंग को मैं बिल्कुल भी अभी छेड़ूंगी नहीं और इस कटिंग को मैं इस पॉट से नहीं हटाऊंगी जब तक कि ये अच्छे से बड़ा ना हो जाए। तकरीबन तीन चार महीने में इस पॉट में ही इस कटिंग को रहने दूंगी, क्योंकि मैंने देखा है कि जब भी कोई कटिंग लग जाती है और कटिंग को हम रीपॉट करते हैं या दूसरे बड़े पॉट में लगाते हैं तो हमारी कटिंग ख़राब हो जाती है, क्योंकि रूट डिस्टर्ब हो जाती है, उसका रूट बॉल टूट जाता है। रूट बॉल टूटने से जो छोटे-छोटे रूट होते हैं वो डैमेज होते हैं। अगर आपके साथ भी ये समस्या आ रही है, आपकी कटिंग स्टार्टिंग में तो ग्रो कर जाती है, लेकिन आपकी कटिंग बाद में जब आप रिपोर्ट करते हैं तो ख़राब हो जाती है। तो हमेशा ध्यान रखें कि आप उसका रूट बॉल ना तोड़ें और स्टार्टिंग में ही आप किसी बड़े पॉट में लगाएं। अगर आपकी कटिंग अच्छे से ग्रो कर जाए तो आप उसे किसी नए पॉट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक।